एक नई दुनिया बनाऊँगा।
बाबा जी का।
भगवान बनने के चक्कर में बॉबी देओल का चार्म पड़ा फीका, बेहद स्लो है सीरीज की रफ्तार। दरअसल दोस्तों, लंबे इंतजार और उम्मीदों के बाद बाबा निराला ने हम सभी के कंप्यूटर और मोबाइल स्क्रीन पर वापसी कर ली है। बॉबी देओल और प्रकाश झा की सीरीज आश्रम का सीजन थ्री आ चुका है। इस सीरीज के पहले और दूसरे सीजन ने दर्शकों को खुद से जोड़ा था। एक्टर्स की बढ़िया परफॉर्मेंस और बाबा निराला और उनके आश्रम की दमदार कहानी को हर देखने वाले ने पसंद किया। लेकिन अब तीसरे सीजन के साथ आश्रम ने अपना चार्म खो दिया है। लोगों के भड़कने के बाद आश्रम ने अपनी सीरीज को ऑफिशियली एक बदनाम आश्रम नाम दे दिया है। नाम बदल जाने से अगर सीरीज की स्टोरी बदल जाती तो कमाल ही हो जाता, लेकिन अफसोस ऐसा नहीं है। आश्रम एक क्राइम ड्रामा और थ्रिलर सीरीज है। इसके नए सीजन की कहानी बाबा निराला के कुकर्मों को फॉलो करती है। सीरीज के दूसरे सीजन में हमने पम्मी पहलवान को बाबा के हाथों शोषित होने के बाद उसकी चुंगल से बचकर भागते हुए देखा था। अब aashram season 3 में पम्मी अपने साथ हुए दुष्कर्म का बदला लेने आ गई है। पम्मी का मोटिव बाबा निराला की पोल खोलना है। इसके अलावा सीरीज में कई और कहानियां चल रही है जो इसे दिलचस्प बनाती है। आश्रम को एक फ्रॉड बाबा और कॉन मैन के रूप में दिखाया गया है जो अपना कल्ट चलाता है, लेकिन इस सीरीज में कुछ नया नहीं हो रहा। आश्रम में सिर्फ एक नए किरदार की एंट्री हुई है और वो है esha gupta. ईशा एक जानी मानी पब्लिसिस्ट के किरदार में नजर आई हैं, लेकिन उनका किरदार आते ही खराब कर दिया गया। ईशा के स्ट्रॉन्ग किरदार को बाबा निराला के एक शो पीस की तरह परोसा गया है जो उसे काफ़ी खराब बनाता है। शो के सेंटर में बॉबी देओल का किरदार बाबा निराला है। बॉबी देओल ने अपने किरदार को हमेशा की तरह बढ़िया तरह से निभाया है। बाबा निराला के किरदार में बॉबी देओल ने अपने करियर की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस दी है। साथ ही उनके साथी भोपा सिंह के किरदार में चंदन रॉय सान्याल का काम भी बहुत बढ़िया है। लेकिन बाबा और उनके साथियों की बुराई को मसालेदार बनाने के चक्कर में उन्हें एंटी हीरो जैसा दिखाया गया है। आप बाबा और उनके साथियों के कुकर्म देखकर आपको बुरा नहीं लगता, ना ही मरने वालों या शोषित होने वालों के लिए बुरा लगता है। दर्शन कुमार और अनुप्रिया गोयनका के किरदार को इस सीरीज में आप ज़्यादा नहीं देख पाएंगे, जो कि काफ़ी निराश करने वाली बात है। ये तो दोनों सीरीज के दिलचस्प किरदारों में से थे जिन्हें आगे बढ़ने का मौका यहाँ कम मिला है। आज सीरीज कछुए की चाल से चलती है, साथ ही इसमें कुछ नया देखने को नहीं मिलता। चीज़ों को बेमतलब में मसालेदार, मज़ेदार और ड्रामेटिक बनाने की कोशिश की गई है, जिसे देखना लगता इरिटेटिंग है।